नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों अगर आप बहुत ही जल्दी नई बाइक परचेज करने का सोच रहे हो और आप ढूंढ रहे हो एक ऐसी बाइक जिसकी लुक काफ़ी बढ़िया हो और उस बाइक का प्राइस भी काफ़ी अच्छा हो तो गाइस ये वाली वीडियो होने वाली है आपके लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में ना मैं आपको कुछ ऐसी बाइक के बारे में बताऊँगा कि यार जो कि आने वाले समय में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है और यहाँ पर दोस्तों इन सभी बाइक्स के लुक्स परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया होने वाली है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं उस बाइक्स के बारे में। तो गाइस अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो यार वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय गवाए वीडियो कर लेते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं हमारी लिस्ट की पहली बाइक के बारे में। तो वो बाइक है के टी एम ड्यूक 125 तो ये जो बाइक है वो बहुत सारी दूसरी कंट्री में तो लॉन्च हो चुकी है, बट ये वाली बाइक अभी इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। तो दोस्तों बात करते हैं इस बाइक की लॉन्च डेट के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो बाइक है वो जनवरी या फरवरी के आसपास इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। और बात करते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। तो इस बाइक का जो प्राइस है वो पहले वाले मॉडल से पांच से लेकर दस हजार के बीच में महंगा होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं कि बाइक में हमें क्या कहने फीचर देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों स्टार्ट करते हैं बाइक की लुक से। तो यहाँ पर इस बार आपको ब्रांड न्यू लुक्स इस बार इस बाइक की देखने को मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों बात करें नए नए फीचर के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों इस बार ये वाली जो बाइक है वो नए नए फीचर से लैस होगी। लाइक आपको इस बार आपको कुछ ऐसा कंसोल इस बाइक में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर दोस्तों काफी सारे कॉस्मेटिक चेंजेस इस बाइक में किए गए हैं। यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो इस बाइक में आएगा 124.9 CC single cylinder four stroke liquid cooled engine और आपको इस इंजन से 14 पीएस के आसपास की पावर देखने को मिलेगी और 11.5 न्यूटन मीटर के आसपास का इस बाइक का मैक्सिमम टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों बात करें बाइक के कर्व वेट के बारे में, तो इस बाइक का 154 केजी का कर्व वेट होने वाला है और ये जो वेट है वो करंट मॉडल से 5 किलो के आसपास कम है। तो आप में से कौन कौन इस बाइक के लॉन्च होने का वेट बेसब्री से कर रहे हैं, तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। तो गाइज अगर बात करें हमारी लिस्ट की सेकंड बाइक के बारे में, तो वो बाइक है रॉयल इनफील्ड हिमालयन 452। और दोस्तों ये वाली बाइक बहुत ही जल्दी लॉन्च होने जा रही है। तो बात करते हैं इस बाइक की लॉन्च डेट के बारे में। तो गाइज अब ये वाली बाइक इंडिया में लॉन्च होगी लगभग दिसंबर में जाके, और उससे पहले इस बाइक को 7 नवंबर को रिवील किया जाएगा Italian two wheeler auto show में, जहां पर दोस्तों इस बाइक के सारे फीचर और इस बाइक की डिटेल लुक हमें देखने को मिल जाएगी। बाकी इस बाइक की जो लुक है वो दोस्तों सिमिलर होने वाली है हिमालयन 411 से। इसके अलावा अगर बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो इस बाइक में आने वाला है brand new 450 CC liquid cooled engine और ये जो इंजन है वो आराम से प्रोड्यूस करेगा 40 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर। और यहाँ पर गाइस आपको इस बाइक से ना 45 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर आपको इस बाइक से देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा 6 स्पीड गियर बॉक्स। और बात करें बाइक के वेट के बारे में, तो इस बाइक का 196 केजी का कर्व वेट यहाँ पर होने वाला। और दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि बाइक का यहाँ पर क्या प्राइस हो सकता है, तो इस बाइक का 2.4 लाख से लेके सेवन लाख के बीच में हमें प्राइस देखने को मिलेगा। यहाँ पर बात की जाए हमारी लिस्ट की अगली बाइक के बारे में तो भाई वो बाइक है yamaha r3। दोस्तों इस बाइक ने भी काफी ज्यादा हाइप यहाँ पर क्रिएट करके और अब फाइनली इस बाइक की लॉन्च डेट आ चुकी है। तो दोस्तों बात करें बाइक की लॉन्च डेट के बारे में तो ये वाली बाइक ना 20 दिसंबर के आसपास ये वाली बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। और बात करें बाइक के प्राइस के बारे में तो गाइस इस बाइक का 4 लाख के आसपास का भी एक्चुअल प्राइस हो सकता है। बाकी दोस्तों इस बाइक को फॉरेन कंट्री से इंडिया में लाया जा रहा है तो इस करके इस बाइक का प्राइस में थोड़ा सा यहाँ पर ज्यादा देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर दोस्तों बात करें बाइक के लुक्स के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों कुछ ऐसे में इस बाइक यहाँ पर लुक्स देखने को मिलेगी। और ये जो बाइक है वो दो कलर्स में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रही है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात करें बाइक के फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा 321 सीसी पैरेलल ट्विन सिलेंडर इंजन और गाइस इंजन प्रोड्यूस करेगा 42 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर और यहाँ पर 28 न्यूटन मीटर का आपको उस बाइक से यहाँ पर मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा dual channel ABS, digital console और ऐसे दोस्तों काफी सारे फीचर आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस अगर बात करें हमारी लिस्ट की फोर्थ बाइक के बारे में तो वो बाइक है कावासाकी ZX6R। और दोस्तों ये वाली भी बाइक यार इंडियन मार्केट में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने जा रही है। तो पहले बात करते हैं बाइक की लॉन्च डेट के बारे में तो ये वाली बाइक लॉन्च होगी दिसंबर के महीने में। इसके अलावा दोस्तों बात करें बाइक के प्राइस के बारे में तो इस बाइक का 12 लाख से लेके 15 लाख के बीच में यहाँ पर एक्चुअल प्राइस होने वाला है। और दोस्तों इस बाइक में इस बार आने वाला है 636 CC in line four cylinder liquid cooled engine और आपको इस इंजन से 130 पीएस के आसपास की पावर देखने को मिलेगी और 70 एनएम का आपको इस बाइक से यहाँ पर मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। बाकी दोस्तों बात करें बाइक के लुक्स के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों काफी गजब लुक इस बार हमें इस बाइक की देखने को मिलेगी। और गाइस आपको इस बाइक का लुक कैसे लग रहा है तो भाई ये तो आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। यहाँ पर बात करें इस बाइक के फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको इस बाइक के अंदर टीएफटी कंसोल देखने को मिलेगा, ट्रैक्शन कंट्रोल, क्विक शिफ्टर और ऐसे काफी सारे फीचर आपको इस बाइक के अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये वाली बाइक दिसंबर में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने जा रही है। बात करते हैं हमारी लिस्ट की फिफ्थ बाइक के बारे में तो दोस्तों ये वाली बाइक ना अब तक की सबसे खतरनाक बाइक होने जा रही है इंडियन मार्केट के अंदर। और गाइस ये बाइक है पल्सर आर एस फोर हंड्रेड और पल्सर एन एस फोर हंड्रेड। तो गाइस अब एक रिसेंट इंटरव्यू में राजीव बजाज ने कंफर्म किया कि वो आने वाले समय में पल्सर आर एस फोर हंड्रेड और पल्सर एन एस फोर हंड्रेड जैसी बाइक को इंडियन मार्केट में लॉन्च करेंगे, जिसके अंदर दोस्तों में फोर हंड्रेड सीसी का इंजन देखने को मिलेगा, जो कि सेम इंजन जो कि अभी आ रहा है डोमिनार में। और दोस्तों बात करें बाइक के लुक्स के बारे में तो यहाँ पर गाइस काफी बढ़िया लुक्स हमें इन दोनों बाइक्स यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। तो बात करते हैं बाइक की लॉन्च डेट के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों फरवरी के आसपास ये दोनों बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च हो सकती हैं। यहाँ पर बात की जाए हमारी लिस्ट की छठी बाइक के बारे में तो यार वो बाइक है यामाहा एम टी जीरो थ्री। और दोस्तों ये वाली बाइक दिसंबर के महीने में इंडियन मार्केट में फाइनली लॉन्च होने जा रही है और इस बाइक का ना 3.5 लाख के आसपास का एक्सशोरूम प्राइस होने वाला है। बाकी दोस्तों आपको इस बाइक की कुछ ऐसी यहाँ पर लुक्स देखने को मिलेगी जो कि काफी बढ़िया। इसके अलावा दोस्तों बात करें कि बाइक में क्या क्या होने वाला है तो यहाँ पर आपको 321 CC parallel twin cylinder liquid cooled engine देखने को मिलेगा। और यहाँ पर दोस्तों लुक्स तो बाइक काफी बढ़िया है ही। बाकी आप ऐसे कौन कौन इस बाइक के लॉन्च होने का बेसब्री से वेट कर रहा है तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा।
तो गाइस बात करें हमारी लिस्ट की आखिरी बाइक के बारे में तो यार वो बाइक है रॉयल इनफील्ड स्क्रैम्बलर 650 और दोस्तों बात करें इस बाइक की लॉन्च डेट के बारे में तो ये बाइक लॉन्च होने जा रही है फरवरी के महीने के आसपास। और यहाँ पर दोस्तों बात करें बाइक की लुक्स के बारे में तो यहाँ पर गाइस अभी इस बाइक के काफ़ी सारे टेस्ट मॉडल स्पॉट किए गए हैं। तो दोस्तों कुछ ऐसे में इस बाइक के यहाँ पर लुक्स यहाँ पर ऑफ़र होने वाली है। और यहाँ पर बात करें बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों इस बाइक के अंदर आने वाला है six forty nine CC twin cylinder engine और यहाँ पर दोस्तों इस बाइक का इंजन यहाँ पर काफ़ी पावरफुल होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी बड़े बड़े फीचर हमें इस बाइक के अंदर यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो गाइस आप इस लिस्ट में से किस बाइक के लॉन्च होने का वेट बेसब्री से कर रहे हैं तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। और गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।